हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल Apna Ghar Construction में। आज हम लोग, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, लिखा हुआ है हजार स्क्वायर फीट छत ढलाई का क्या खर्चा लगने वाला है। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हजार स्क्वायर फीट में छत ढलाई में कितना हमारा खर्च लगेगा, सीमेंट कितना का लगने वाला है, गिट्टी कितने का लगेगा, बालू कितने का लगेगा, साथ में sariya कितना केजी लगेगा और कितना अमाउंट में हमारा लगने वाला है। तो सारा डिटेल्ड में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। लास्ट में हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि किस अमाउंट को हम लोग कम ज्यादा करके अपने खर्चे को 1000 स्क्वायर फीट जब हम लोग ढलाई कर सकते हैं उसको कम कर सकते हैं या बचा सकते हैं। बिल्कुल ही स्टैंडर्ड वे में चलेंगे, बिल्कुल ही स्मार्ट तरीके से हम लोग ये डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को कंप्लीट देखें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या डिसाइड करना पड़ेगा, जब हम लोग छत जो ढलाई कर रहे हैं वो कितना इंच थिकनेस का ढलाई करने वाले हैं 1000 स्क्वायर फीट। तो वो हम लोग जनरली जो थिकनेस रखते हैं अपना ढलाई का, वो थिकनेस जो रखने वाले हैं, थिकनेस जो हम लोग रखने वाले हैं, वो 4 इंच का हम लोग थिकनेस रखने वाले हैं छत ढलाई का। उसके बाद दूसरा पॉइंट आ जाता है कि आप जो कंक्रीट बना रहे हैं वो किस ग्रेड का कंक्रीट बना रहे हैं। तो हम लोग ये आरसीसी ढलाई कर रहे हैं, तो आरसीसी ढलाई में हमें मिनिमम जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट रखना पड़ता है वो M twenty grade of concrete रखना पड़ता है। तो हमें स्टैंडर्ड पे ही चलना पड़ेगा और एम ट्वेंटी ग्रेड ही हमें कंक्रीट रखना चाहिए जब हम लोग छत ढलाई कर रहे हैं। तो छत ढलाई के लिए M twenty grade of concrete हम लोग रखना चाहिए। तो एम ट्वेंटी क्या ग्रेड क्या होता है सबसे पहले तो वो हमें ध्यान रखना चाहिए। वह एक रेशियो डेढ़ रेशियो तीन का हम लोग ये मसाला डालने वाले हैं। एक तरछा अगर हम लोग सीमेंट डालेंगे तो डेढ़ तरछा बालू डालेंगे और तीन तरछा गिट्टी डालेंगे। अगर हम 4 इंच मोटाई और एम ट्वेंटी ग्रेड से अपना ढलाई करते हैं तो हमारा सीमेंट क्या लगने वाला है, बालू क्या लगने वाला है, गिट्टी क्या लगने वाला है और स्टील हम लोग कितना लगाने वाले हैं, वही आज हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे। तो ये हम लोग डिसाइड कर लिए 4 इंच ढलाई करने वाले हैं, एम ट्वेंटी ग्रेड करने वाले हैं। तो चलते हैं, हम लोग चार्ट बनाए हुए उस पर हम लोग डायरेक्ट अब चलते हैं। सबसे पहला मटेरियल हमारा देख रहे होंगे सीमेंट है सबसे पहला मटेरियल। तो सीमेंट जो हमारा लगने वाला है क्वांटिटी कितना है, अड़तालीस सौ, अड़तालीस सौ यूनिट है हमारा केजी, अड़तालीस सौ केजी हमारा सीमेंट लगने वाला है। और रेट क्या सीमेंट का चल रहा है, साढ़े तीन सौ। आप रेट जब सीमेंट का मार्केट अभी रेट प्राइस पता करेंगे वो आपको मिलेगा तीन सौ अस्सी रुपए से चार सौ बीस रुपए तक, तीन सौ अस्सी से चार सौ बीस रुपए तक होगा। हम लोगों ने अभी तीन सौ अस्सी रुपए पकड़ा हुआ है एक बोरी का रेट। तीन सौ अस्सी डिवाइडेड बाय फिफ्टी कर देंगे तो पर केजी हमारा निकल के आ जाएगा। यहाँ से पर केजी जो रेट है सेवन पॉइंट सिक्स रुपए पर केजी हो जाएगा। तो हमारा अड़तालीस सौ केजी लगने वाला है, अड़तालीस सौ इंटू कर देंगे सेवन पॉइंट सिक्स से तो हमारा सीमेंट जो हमारा लगने वाला है वो हमारा छत्तीस हजार चार सौ अस्सी रुपए का सीमेंट लगने वाला है। छत्तीस हजार चार सौ अस्सी रुपए का हमारा सीमेंट लगने वाला है। दूसरा क्वांटिटी हमारा सेंड बालू, बालू कितना लगने वाला है, एक सौ अस्सी सेफ्टी बालू लगने वाला है। तो एक सौ अस्सी सेफ्टी पर सेफ्टी जो अभी रेट चल रहा है पैंतालीस रुपए से पचास रुपए मार्केट में हमारा पैंतालीस रुपए से पचास रुपए रेट चल रहा है। तो हम लोग मिनिमम पकड़ के चलते हैं पैंतालीस रुपए। तो पैंतालीस इंटू एक सौ अस्सी कर देंगे, पैंतालीस इंटू एक सौ अस्सी, तो हमारा यहां से आ जाएगा यहां पे आठ हजार एक सौ रुपए का बालू आ गया आपका, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे गिट्टी के तरफ। गिट्टी के हमारा कितना, उसके जस्ट डबल लगने वाला है, तो तीन सौ साठ है इंटू डबल, इसको डायरेक्ट सॉरी तीन सौ साठ इंटू हमारा गिट्टी जो है पचपन रुपए से साठ रुपए पर सेफ्टी मिल रहा है। तो हम लोगों का पचपन रुपए हम लोग मिनिमम रेट पकड़ के चलते हैं, तो पचपन इंटू कर देते हैं। तो पचपन इंटू करेंगे तो उन्नीस हजार आठ सौ रुपए का हमें गिट्टी लगने वाला है, उन्नीस हजार आठ सौ रुपए का। अब हम सरिया पे चले जाते हैं, ठीक है। सरिया हमारा लगेगा एक सौ बीस केजी से एक सौ तीस केजी के बीच लगेगा, क्योंकि हम लोगों बीम ने, में इसमें पच्चीस परसेंट सरिया कंसिडर्ड किया हुआ है और हम लोग इसमें दस एम एम का सरिया जो कंसिडरेशन है, सरिया का एक बार डिटेल हम बता दें सबसे पहले आपको। ये हमारा अगर हजार स्क्वायर फीट का हमारा छत है तो उसमें हम लोगों ने सरिया का डिटेलिंग जो रखा है, main bar and distribution bar दोनों बार हम लोग दस एम एम का रखे हुए हैं, ठीक है। इस तरीके से कुछ हम सरिया का डिटेलिंग किए हुए हैं मेन बार और डिस्ट्रीब्यूशन बार का। और हम लोग जो बीच का डिस्टेंस रखे हुए हैं सरिये के बीच का, वो पांच इंच का डिस्टेंस हम लोग रखे हुए हैं और टेन एम एम का हम लोगों ने सरिया यूज किया हुआ है main bar and distribution bar दोनों में। तो हमारा इस तरीके से अगर हम लोग अपना सरिया बिछाते हैं तो हमारा जो सरिया लगने वाला एक हजार स्क्वायर फीट में एक सौ बीस केजी सॉरी बारह सौ केजी लगने वाला है, केजी हमारा यूनिट है। और हम लोग पचासी से पंचानवे रुपए केजी अभी मार्केट में सरिया चल रहा है अलग अलग ब्रांड का। तो हम लोग जो है पचासी रुपए केजी मिनिमम रेट लेके चलते हैं, जो हमारा कामधेनु कैप्टन वगैरह मिल रहा है। अगर हम लोग टाटा टिस्कॉन यूज करेंगे तो उसका रेट पे हाई मिलेगा, जैसे नब्बे रुपए से बिरानवे रुपए तक पर केजी मिलने वाला है। तो हम लोग मिनिमम रेट पकड़ के चलते हैं पचासी रुपए पर केजी। तो हम लोग बारह सौ केजी लगने वाला इंटू एटी फाइव करना पड़ेगा। तो यहां से आपको एक lakh one zero two double triple zero, एक लाख दो हजार का आपको सरिया लगने वाला है। तो टोटल क्वांटिटी जब हम लोग ऐड करेंगे तो सबसे पहले हमारा सीमेंट लग रहा था कितना, छत्तीस हजार चार सौ अस्सी प्लस आठ हजार एक सौ का हमें बालू लगने वाला था, उन्नीस हजार आठ सौ का हमें गिट्टी लगने वाला है और हमें एक लाख बीस हजार का, एक लाख दो हजार का सॉरी हमें छड़ लगने वाला है। तो एक हजार अगर हम ढलाई करते हैं तो सिर्फ मटेरियल जो हमारा लगने वाला है एक लाख छियासठ हजार तीन सौ अस्सी रुपए का। टोटल जो हम लोग करेंगे, टोटल जो हम लोग निकाले वो कितना निकाले, एक लाख छियासठ हजार तीन सौ अस्सी रुपए। ये हमारा टोटल मटेरियल कॉस्ट पड़ने वाला है छत ढलाई में। और हम लेबर रेट भी अगर इसमें कंसिडर करेंगे तो लेबर रेट लगभग पंद्रह हजार रुपए में एक हजार स्क्वायर फीट में लग जाएगा। तो एक लाख अस्सी हजार रुपए में अगर लेबर का भी रेट आप लोग जोड़ना चाहते हैं तो इसमें पंद्रह हजार रुपए लगभग लेबर चार्ज आप ऐड कर दीजिए, तो यहां से आपका आ जाएगा प्लस पंद्रह हजार, तो यहां से एक लाख इक्यासी हजार रुपए आपका टोटल बन जाएगा अमाउंट, जिसमें आपका हजार स्क्वायर फीट ढलाई हो जाएगा। ये मटेरियल, मटेरियल में हमारा कितना लगने वाला, एक लाख छियासठ हजार तीन सौ अस्सी रुपए। तो एक लाख छियासठ हजार तीन सौ अस्सी रुपए आपको एक हजार स्क्वायर फीट अगर ढलाई कीजिएगा तो इसमें मटेरियल खर्चा आपको लगने वाला है। और अलग अलग क्वांटिटी भी आज हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो दोस्तों इस तरह के वीडियो और आपको अगर अपने छत का ढलाई में कितना खर्च लगेगा, अगर अलग आप स्क्वायर फीट हजार स्क्वायर फीट से कम है ज्यादा है तो आप अपना कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका नया वीडियो हम लोग लाएंगे बहुत जल्द। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।